हेलो पेरेंट्स, मैं Pinky स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल Parents Help में। My dear parents, आप सभी को प्यार भरा नमस्कार, जय श्री कृष्णा, राधे राधे।
My dear parents, आज की इस video में मैं आपको बताने वाली हूँ कि यदि छोटे बच्चे को उल्टी हो जाती है तो उल्टी होने पर हमें क्या करना है, छोटे बच्चे को उल्टी होने के क्या कारण हैं और क्या उपाय हैं। देखिए, अक्सर क्या होता है, जब बच्चा कम्प्लीटली फीड करता है, दूध पीता है और जब बच्चा दूध को स्पिटअप कर देता है, बाहर निकाल देता है, तो वो एक अलग कंडीशन होती है। लेकिन जब बच्चा सॉलिड फूड स्टार्ट कर देता है और उस कंडीशन में बच्चा बाहर वॉमिट कर देता है और वॉमिट के ड्यूरेशन में जो भी फूड पार्टिकल्स होते हैं वो वॉमिट के थ्रू बाहर निकल जाते हैं, तो वो एक डिफरेंट कंडीशन है। तो अक्सर जो हम कंफ्यूज हो जाते हैं कि बच्चा अगर दूध निकाल रहा है कि वो उल्टी होती है या फिर खाना खाने के बाद बच्चा जिसको बाहर निकाल देता है वो उल्टी होती है। तो मैं आपको बता दूं, देखिए, अगर बच्चा दूध पीता है और दूध पीने के बाद वो दूध पलट देता है, स्पिटअप कर देता है, तो उसको बच्चे का दूध का पलटना कहते हैं। बच्चे जब दूध पीते ही उसको निकाल दे तब कंडीशन थोड़ी सी सिवियर हो सकती है। ऐसी कंडीशन में आपको क्या करना है कि जब भी आप बच्चों को दूध पिलाती हैं तो दूध पिलाने के बाद बच्चे को ज़रूर डकार दिलवाएं, थपथपाएं, 10 से 15 मिनट कंधे से लगाकर अपने बच्चे को रखें, तो उसका जो दूध पिया हुआ है वो बाहर पेट से नहीं निकलेगा। यदि आप बच्चे को दूध लेट कर पिला रही हैं या बच्चे को दूध पिलाने के बाद आपने बच्चे को सेम पोजीशन में ऐसे ही लिटा दिया तो बच्चा जो दूध पिया वो स्पिटअप कर देगा, bache ke muh se वो निकल जाएगा। तो आप चाहते हैं कि जो भी बच्चे को आपने दूध पिलाया वो निकले नहीं, तो हमेशा आपको ध्यान रखना है कि बच्चे को डकार दिलवानी है और 10 से 15 मिनट तक उसे थपथपाना है और करवट दिलाकर आपको उसको सुला देना है। तो ये था जो मैंने बताया कि बच्चे के दूध का पलटना। लेकिन उल्टी करना इट्स अ डिफरेंट थिंग। यदि आपका बच्चा उल्टी कर रहा है तो आप समझ लीजिए कि उसका खाना डाइजेस्ट नहीं हो पा रहा है। दूध का पलटना अलग चीज़ है और उल्टी होना अलग चीज़ है। उल्टी करना बच्चा तब स्टार्ट करता है जब बच्चा सॉलिड फूड खाना स्टार्ट कर देता है। उस कंडीशन में अगर बच्चा खाने को बाहर निकाल रहा है तो उसको हम बोलते हैं बच्चे का उल्टी कर देना। उल्टी किन किन कंडीशन में होती है? देखिए, अगर बच्चे को कफ है, कोल्ड है, खांसी हो रही है काफ़ी ज़ोर से और ऐसी कंडीशन में हम बच्चे को खिला रहे हैं तो बच्चा खांसते खांसते कफिंग करते करते उसका जो भी खाना खाया है वो सारा उसके कफिंग में बाहर निकल जाएगा।
साथ ही साथ बहुत बार ऐसा होता है कि दूध पीने के बाद थोड़ा-थोड़ा दूध बाहर निकाल निकालते रहते हैं। इस प्रक्रिया को एक सामान्य बात हम कह सकते हैं, इसमें हमें बिल्कुल भी घबराना नहीं है। लेकिन कभी-कभी बच्चों के पेट से फूड पाइप को जाने वाले रास्ते बहुत सारा खाद्य पदार्थ इकट्ठा हो जाता है। मीन जो भी बच्चे को हम खाना खिलाते हैं पिलाते हैं वो उसकी फूड पाइप में इकट्ठा हो जाता है। ऐसा तब होता है कि जब हम बच्चे को खाना खिलाने के बाद उसको डकार नहीं दिलवाते, उसकी पीठ को नहीं थपथपाते, तो ऐसी कंडीशन में बच्चा क्या करता है, बच्चा जो उसका खाना है वो ठीक से डाइजेस्ट नहीं हो पाता, उसके फूड पाइप में वो इकट्ठा होता रहता है और वो दूध के साथ जो भी दूध पी रहा है और खाना खा रहा है वो दोनों ही चीज़ें वो बाहर निकाल देता है। साथ ही साथ यदि बच्चों को दूध और खाने से एलर्जी होती है, जैसे किसी कभी-कभी बच्चों को दूध सूट नहीं करता, माँ का दूध भी सूट नहीं करता है, या हम जो भी जैसे गाय का दूध या भैंस का दूध स्टार्ट कर देते हैं या फार्मूला दूध, इनसे भी बच्चों को एलर्जी हो जाती है, दूध पचता नहीं है। और जो भी हम खाना खिलाते हैं और जो भी हम उसे बच्चे को दूध पिला रहे हैं, दूध हमने चेंज कर दिया, तो क्या होता है एलर्जी की वजह से, उस दूध से एलर्जी होने की वजह से भी बच्चा क्या करता है, उल्टी कर देता है। और उल्टी के साथ साथ जो भी बच्चा खाना पीना खाता है वो भी साथ के साथ दूध के साथ वो बाहर निकल जाता है। तो ऐसी कंडीशन में अगर बच्चे को दूध से या किसी भी प्रकार के खाने से एलर्जी है तो वो क्या कर देगा, उल्टी ज़रूर कर देगा। जल्दी और ज़्यादा खाना, कभी-कभी बच्चे इतने भूखे होते हैं कि बहुत फास्ट ईटिंग करने लग जाते हैं, जल्दी जल्दी खाने लग जाते हैं और वो बहुत ज़्यादा खाना खा जाते हैं। तो जब वो ओवर ईटिंग कर लेते हैं, आपने देखा होगा बच्चा जब भूखा होता है तो बहुत तेज़ी से खाने को वो झपटता है, दूध की बोतल की तरफ झपटता है और ऐसी कंडीशन में वो क्या करते हैं, बच्चे जल्दी जल्दी दूध पीने लगते हैं और कहीं ना कहीं वो दूध सांस की नली में अटक जाता है और खाया पिया सब कुछ निकल जाता है, या वो वो ज़रूरत से ज़्यादा खा लेते हैं तो उनको फिर प्रॉब्लम होने लगती है और ऐसी कंडीशन में भी बच्चा क्या कर देता है, उल्टी कर देता है। गैस रिफ्लेक्स के कारण भी क्या होता है कि बच्चे उल्टी करते हैं। जिन शिशुओं में स्वरयंत्र में ऐंठन होती है उनके, तो उनको खांसी, भोजन को चखने और पसंद ना आने वाली दवा खाने से उल्टी हो जाती है। कुछ मैटर्स में हमने देखा है कि खाने को निगलने के बाद ही उनको खांसी आ जाती है और वो उल्टी कर देती है। तो ऐसा होता है गैस रिफ्लेक्शन के कारण। मोशन सिकनेस के कारण भी बच्चे उल्टी कर देते हैं। शिशुओं में मोशन सिकनेस की समस्या होती है। अगर पेरेंट्स में मोशन सिकनेस की प्रॉब्लम होती है तो बच्चों में भी मोशन सिकनेस की प्रॉब्लम बनी रहती है, जिसके तहत बच्चे क्या कर देते हैं, खाना खाने के बाद उल्टी कर देते हैं। वायरल और बैक्टीरियल इन्फेक्शन के कारण खासतौर पर खांसी के दौरान श्वसन यंत्र में बलगम जमा हो जाती है, जिसके कारण संक्रमण हो जाता है और संक्रमण होने के कारण बच्चों को उल्टी होने लगती हैं। कोल्ड और खांसी के कारण जो बच्चे के चेस्ट में बलगम जमा हो जाता है, उसके उसके कारण क्या होता है कि स्वर यंत्र में ऐंठन और पेट में जलन होती है और ऐसी कंडीशन में बच्चे उल्टी कर देती हैं।
यदि पेट में किसी भी प्रकार का इन्फेक्शन है तब भी बच्चे उल्टी कर देते हैं। बहुत से बच्चों को क्या होता है कि खाना पचता ही नहीं है, हम जैसे तैसे जो मदर होते हैं उनको खिलाते हैं, लेकिन अगर पेट में किसी प्रकार का वायरल और बैक्टीरियल इन्फेक्शन है तो उससे क्या होगा, बच्चे को दस्त लग जाएंगे, भूख नहीं लगती और खाया हुआ पचता नहीं और क्या होता है वो वॉमिट के थ्रू निकल जाता है। तो ये बहुत सारी ऐसी कंडीशन है जिनके कारण क्या होता है कि बच्चों को खाना पचता नहीं है, उल्टी हो जाती है। जैसा कि मैंने बताया, पेट में infection, motion sickness, viral bacterial infection, जल्दी खाना या ज़्यादा खाना, तो इन सारी कंडीशंस के कारण, इन सारी समस्याओं के कारण बच्चे को खाना पचता नहीं है और वो वॉमिट के थ्रू निकाल देता है। अब मैं आपको बताऊंगी कि ऐसी कंडीशन में आप क्या उपाय कर सकते हैं अपने बच्चे को कि उसको उल्टी ना हो। देखिए, अगर आपका बच्चा बार-बार वॉमिट कर रहा है, वो उससे कुछ भी खाया पिया नहीं लग रहा, तो कोई भी खाना आप उसे खिला रहे हो तो आप उसे थ्री डेज़ रेगुलर खिलाइए। थ्री डेज़ रेगुलर खिलाने से अगर वो रेगुलर वॉमिट करता है तो समझ लीजिए कि उसको उस फूड से एलर्जी है, वो फूड आपको नहीं खिलाना। सेम आपको दूध के साथ करना है। जो भी दूध आप चेंज कर रहे हैं और चेंज करने के बाद जब भी आप उस दूध को बच्चे को पिलाते हैं, चाहे काउ मिल्क है, बफेलो मिल्क है, फार्मूला मिल्क है, और उसको पीते ही वो वॉमिट कर रहा है तो मीन्स उसको आपका काउ का या फिर फार्मूला मिल्क सब मीन्स उसे सूट नहीं कर रहा है, तो ऐसी कंडीशन में आप तुरंत दूध को चेंज कर दें। या फिर आप दूध के सैंपल दे के उसको चेक भी करवा सकते हैं कि ऐसे क्या प्रॉब्लम है जिसकी वजह से आपका बच्चा दूध को डाइजेस्ट नहीं कर पा रहा है और वो वॉमिट कर देता है दूध को पीते ही। अब आपको क्या ध्यान रखना है कि बच्चे को अगर बहुत ज़्यादा भूख लग रही है तो आप उसे थोड़ा-थोड़ा वाइट दें, बहुत ज़्यादा खाना ना दें। एकदम खाना खाने से बच्चे को खांसी के ठसके आ जाते हैं, जिसकी वजह से जो उसकी स्वर यंत्र होता है, जो भी उसकी सांस की नली होती है, उसमें खाना फंस जाता है और उसकी वजह से बच्चे को खांसी आने लगती है और सारा भोजन बाहर निकल जाता है। तो जब भी बच्चा बहुत ज़ोर से भूखा हो तो उसे आप थोड़ा-थोड़ा दें और बहुत ज़्यादा ओवर ईट ना करने दें, जिससे कि उसको उल्टी नहीं होगी। साथ ही साथ अगर बच्चा कुछ भी नहीं पचा पा रहा, डाइजेस्ट नहीं कर पा रहा, तो हो सकता है उसे वायरल या बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो। ऐसी कंडीशन में आपको अपने डॉक्टर से एक बार कंसल्ट करना है। कभी-कभी तो ऐसा होता है कि बच्चा कभी-कभी उल्टी करता है, दिन में एक बार कर दी या दो बार कर दी, तो ये नॉर्मल है, ऐसा हो जाता है कि बच्चा खाते ही निकाल देता है। लेकिन अगर बच्चा हर वक्त और डेली ये प्रोसेस कर रहा है कि हर टाइम खिलाने पर उल्टी करता है, डेली उल्टी करता है, तो ये फिर गंभीर समस्या हो सकती है। ऐसी कंडीशन में आप अपने बच्चे को डॉक्टर को ज़रूर दिखाएं। अगर बच्चा बार बार वॉमिट कर देता है तो आपको क्या करना है, बच्चे को बिल्कुल भी डिहाइड्रेट नहीं होने देना, हाइड्रेट करके रखना है और जितना हो सके उसको पानी आप क्या करें, सुबह ही बॉईल करके रखें और उसे ठंडा कर कर आप बीच बीच में देते रहें, ज़बरदस्ती ना खिलाएं। जुकाम हो तो उसे जितना हो सकता है सूप या लिक्विड वगैरह दें, रोटी से बचाएं या जो भी आप सॉलिड दे रहे हैं वो आप उसको उससे बचाएं। जितना हो सकता है लिक्विड फॉर्म में भोजन उसको दे तो उसको खांसी नहीं होगी, ठसका नहीं आएगा और खांसी अगर हो भी रही है तो वो कोई भी खाया हुआ भोजन को वो वॉमिट नहीं करेगा।
तो इस तरीके से आप अपने बच्चे को प्रोटेक्ट कर सकते हैं। बस हाइड्रेट रखें, बहुत ज़्यादा ओवर ईटिंग ना करने दें। खांसी या जुकाम में जितना हो सकता है लिक्विड फूड ही दें।
तो माय डियर मॉमीज़, अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर जरूर कर दीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।